हेलो फ्रेंड्स, यहाँ पर मेरे पास suzuki का कार है और इस वीडियो में बताऊंगा आपको किसी भी कार का जो ओरिजिनल माइक होती है। यहाँ पर ये ओरिजिनल माइक है और ये फॉल्स है, वैसे ये ओरिजिनल माइक है और इस ओरिजिनल माइक को आप Aftermarket stereo के साथ, ये यहाँ पर Aftermarket stereo है और इसके साथ कैसे इस माइक को कनेक्ट करना है, इसकी वायरिंग कैसे करना है, इस वीडियो में बताऊंगा आपको। इसको मैंने बाहर निकाल दिया है और यहाँ पर ये ओरिजिनल माइक है, ये ओरिजिनल माइक और इसकी ये वायरिंग, मैंने इसकी जो ऊपर टेप लगा हुआ था उसको हटा दिया है। ये ओरिजिनल माइक और इसकी यहाँ पर कलर है येलो, ग्रे और पर्पल कलर है। और यहाँ पर ये stereo के पीछे जो सारी वायरिंग आ रही है, यहाँ पर ये वायरिंग आ रही है जो कि माइक की है। वहाँ पर यहाँ पर तीन वायर है, टोटल थ्री वायर है। यहाँ से तीन वायर जा रही है और यहाँ पर चार वायर है, फोर वायर। तो यहाँ पर एक वायर कोई फॉल्स होगा, तो मैंने चेक कर लिया है, ये लास्ट की जो ग्रे वायर है ये फॉल्स है, बाकी ये तीन माइक की वायर है। अब मैं इसकी वायरिंग आपको बताऊंगा कैसे करनी होगी। अब यहाँ पर आपको इस टाइप से वायर डाल लेनी है। ये वायर कुछ इस टाइप से दिखती है, ये आपको इलेक्ट्रॉनिक शॉप पर मिल जाएगी। ये, ये, ये इंड को उसमें डाल के इसको यहाँ पर मैंने डाला हुआ है यहाँ पर, और इस बीच से इसको ब्रेक किया हुआ है ताकि मैं ज्वाइंट कर पाऊँ, जो stereo की जो माइक की आउटपुट है उससे मैं ज्वाइंट कर पाऊँ इस टाइप से। और कवर हटा लिया है मैंने इसको बीच में ब्रेक करके इस टाइप से। इसमें आपको तीन वायर को कनेक्ट करना होगा इस माइक को लगाने के लिए, ओरिजिनल माइक को एक्टिवेट करने के लिए आपको तीन वायर को कनेक्ट करना होगा। और इसमें जो ये येलो वायर है, यहाँ पर टोटल फोर है, बट आपको कनेक्ट तीन को ही करना होगा। येलो वायर के जो सामने ये वायर है, आपको इसको प्लस फाइव वोल्ट से कनेक्ट करना है। और इसके जो मिडिल में जो ग्रे वायर है बीच में, इसको आपको ग्राउंड वायर से कनेक्ट करना होगा।
और ये जो पर्पल कलर की वायर है, पर्पल कलर के जो सामने वायर है, इसको आपको कनेक्ट करना होगा। ऑडियो की डेटा इसी वायर से जाएगी, जो माइक माइक का जो ऑडियो डेटा जाएगा, माइक से ऑडियो डेटा जो जाएगा वो इस वायर से जाएगी। तो आपको इसको ऑडियो वायर में कनेक्ट करना है, ऑडियो वायर, और मिडिल वायर को आपको ग्राउंड से कनेक्ट करना है और इसको प्लस फाइव वोल्ट से कनेक्ट करना है। इस टाइप से आपको कनेक्शन करना, मैं अभी कनेक्शन करके आपको दिखाऊंगा। अब आपको यहाँ पर जो ये वायरिंग होगी आरसीए, जो आरसीए इसमें एक आरसीए होती है माइक के लिए, मैंने यहाँ पर काट दिया इसको, ये इससे ज्वाइंट थी, इसको मैंने काट के इसकी कवर हटा दिया है। इसकी ज्वाइंट को माइक की जो आरसीए थी मैंने काट दिया और इस टाइप से दो वायर इसमें से निकलेगी माइक की आरसीए से। और ये एक वायर जो इस टाइप से है, ये आपका ग्राउंड है जो बाहर की वायर है, और ये वाइट कलर की वायर है ऑडियो डेटा की। तो दो वायर यहाँ पर हो गई, दो वायर। और आपको जो इसमें प्लस फाइव वोल्ट की जो सप्लाई देनी है येलो वायर पे, यहाँ पर येलो वायर पे जो प्लस फाइव वोल्ट की सप्लाई देनी है वो आप किसी वायर से ले सकते हो जिसमें आप चेक कर सकते हो वोल्ट मीटर से, या फिर मैं बता दे रहा हूँ आप कहाँ से लेना। ये यूएसबी की जो वायर है जिसमें पेन ड्राइव कनेक्ट करते हैं यूएसबी की वायर, आप वहाँ से भी ले सकते हो। मैं यूएसबी से ही ले लेता हूँ, जिसमें आप यूएसबी कनेक्ट करते हो उसमें से आप ले सकते हो प्लस फाइव वोल्ट की सप्लाई। तो मैं इसको प्लस फाइव वोल्ट से कनेक्ट कर देता हूँ इस वायर को, और मिडिल वायर को ग्राउंड से कनेक्ट कर देता हूँ। एंड जो इसमें पर्पल वायर है, पर्पल को ऑडियो डेटा से कनेक्ट करके आपको दिखा दे रहा हूँ। और देन आपको मैं चालू करके भी दिखाऊंगा इसकी माइक को। मैन आप प्लस फाइव वोल्ट की सप्लाई को ढूंढ लेना, या फिर मल्टीमीटर या वोल्ट मीटर से चेक कर लेना, या फिर आप इस टाइप से यदि आपके पास यूएसबी होगी, यूएसबी जो पेन ड्राइव कनेक्ट करने के लिए यूज़ करते हैं, तो इस टाइप से केबल लगी होगी यूएसबी की, पीछे दो यूएसबी की केबल लगती है। आप बीच में से थोड़ा सा कवर हटा करके इसकी रेड वायर से कनेक्ट कर देना। यूएसबी पर प्लस फाइव वोल्ट की सप्लाई आती है, उसकी रेड वायर से आप कनेक्ट कर लोगे तो वहाँ से भी सप्लाई मिल जाएगी। मैं यहाँ पर इसकी जो यूएसबी है फोर पिन यूएसबी या फिर सिक्स पिन, दोनों में से किसी से भी आप ले सकते हो। यहाँ पर मैं यूएसबी से सप्लाई ले रहा हूँ। इसकी जो रेड वायर है इसमें प्लस फाइव वोल्ट आती है और मैं यहीं से ले रहा हूँ। मैंने ऑलरेडी यहाँ पर इसको काटा हुआ है क्योंकि मैंने इसकी जो ओरिजिनल यूएसबी सॉकेट है इसको एक्टिवेट किया था। आप इससे पहले के वीडियो में दे सकते हो, देख सकते हो, या फिर इसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में होगी कि आप ओरिजिनल यूएसबी सॉकेट को कैसे मार्केट के stereo में आप एक्टिवेट कर सकते हो। और मैंने इसलिए यहाँ पर इसको काटा हुआ था, आप वो वीडियो देख लेना। और मैं यहीं से फाइव वोल्ट की सप्लाई ले ले रहा हूँ। जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हो, ये प्लस फाइव वोल्ट की यूएसबी से आ रही है, रेड कलर की वायर है। और इसको मैंने दो दो जगह पर इससे सप्लाई मैंने लिया हुआ है। एक ये जो ओरिजिनल माइक के लिए मैं जिसके लिए वीडियो बना रहा हूँ, ये ओरिजिनल माइक के लिए मैंने प्लस फाइव वोल्ट ले लिया। और एक ये ओरिजिनल यूएसबी के लिए मैंने इससे पहले जो वीडियो बनाया था, इस वायर को मैंने यहाँ पर कनेक्ट कर दिया ओरिजिनल यूएसबी में, और ये ओरिजिनल माइक के लिए। और इसके बाद इससे और भी दो वायर है जो ओरिजिनल माइक में लगेगी। तो यहाँ पर इसमें जो ये ग्रे कलर की वायर है, ग्रे कलर की वायर को ये मैंने ग्राउंड से कनेक्ट कर दिया, माइक की ग्राउंड से। और इसमें जो पर्पल कलर की वायर है, ये पर्पल कलर की जो थर्ड नंबर की वायर है, इसको मैंने थर्ड नंबर की वायर को ये मैंने ऑडियो के लिए कनेक्ट कर दिया। वायरिंग हो चुकी है हंड्रेड परसेंट और इस पर मैंने कवर भी कर दिया है, जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हो। अब मैं इसको पूरा पैक करके इसकी टेस्टिंग करके आपको दिखा दे रहा हूँ। प्रॉपर फिटिंग हो चुकी है और यहाँ पर ये माइक, मैं अब इसकी टेस्टिंग करके आपको दिखा दे रहा हूँ। मैंने यहाँ पर फ्रेंड को कॉल लगाया हुआ है और मैं वहाँ से फीडबैक लूँगा किस टाइप से साउंड जा रही है। तो हेलो,
हेलो।
आवाज़ जा रही है?
हाँ हेलो। हाँ आवाज़ साफ़ है।
और ये देखना, आ, मैं खटखट की आवाज़ कर रहा हूँ, ध्यान देना। खटखट की आवाज़ आ रहा है,
नहीं।
बहुत धीमे धीमे जा रहा है, बहुत धीरे धीरे,
हाँ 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 धीरे धीरे जा रहा है।
बहुत धीरे धीरे। अब अब मैं जो फिटिंग किया हूँ उसको देखना कैसा जा रहा है
बहुत अच्छा आवाज़ है।
ओरिजिनल से।
हम्म हम्म हम्म।
ये फिर से फिर से चेक कर रहा हूँ। देखना आवाज़, खटखट की आवाज़ जा रहा है, नहीं आ रही है।
नहीं आ रही है। नहीं।
जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हो, एक टाइम पर एक ही माइक काम करती है या फिर आपका ये करेगा, यदि आप इस इसकी कनेक्टर को खोल देंगे जो आ, मैंने फिटिंग किया हुआ है पीछे से उसकी वायरिंग खोल दूंगा तो ये ओरिजिनल उस केस में काम करेगा। इसकी stereo की ओरिजिनल जो ये माइक है, और इसकी कनेक्टर यदि लग जाएगी, इसकी कनेक्टर जो मैंने लगा हुआ है, तो इस, उस केस में सिर्फ ये माइक काम करेगा। तो ये माइक अभी वर्क नहीं कर रहा है और यहाँ की माइक चेक कर रहा हूँ, और जो हमारे साथ फ़ोन पर हैं वो बोल रहे हैं बहुत साफ़ आवाज़ जा रही है। कैसा आवाज़ जा रहा है?
अभी तो बहुत अच्छा आ रहा है।
आ रहा है ना?
आवाज़ अच्छा आ रहा है।
हाँ, तो यहाँ से ये आवाज़ नहीं जा रही है।
हम्म।
जैसा कि आप देख सकते हो आवाज़ बिल्कुल प्रॉपर और साफ-साफ आवाज़ जा रही होगी, जैसा कि मेरे फ्रेंड ने बताया। Okay, thank you.